हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की वेबसाइट पर आपको यहां पर एक डैशबोर्ड का ऑप्शन शो होता था, जिस पर क्लिक करके आप अपने गांव के सभी किसानों की डिटेल्स को चेक कर पाते थे कि किन किसानों को यहां पर लाभ दिया जाता है और कितने किसानों का आवेदन अभी पेंडिंग में है और कितने किसानों का आवेदन स्वीकार कर लिया गया है। यह सभी जानकारी आप यहाँ पर क्लिक करके देख पाते थे, लेकिन यह ऑप्शन यहाँ से हटा दिया गया है। तो मैं आपको आज इस वीडियो में बताऊंगा कि आप लोग उस विलेज डैशबोर्ड के ऑप्शन को कैसे ओपन कर सकते हैं और साथ में ही अपने गांव के किसानों की डिटेल को कैसे चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप लोग इस वीडियो में बने रहिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज मिलते रहें। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आप इस वेबसाइट पर आएंगे, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यह ऑप्शन दोस्तों वेबसाइट पर आपको नहीं मिलेगा, इसको आपको अलग से सर्च करके ही ओपन करना होगा। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आप अपना स्टेट इस लिस्ट से सिलेक्ट करेंगे, फिर अपना डिस्ट्रिक्ट इस लिस्ट से सिलेक्ट करेंगे, फिर आप अपना सब डिस्ट्रिक्ट इस लिस्ट से सिलेक्ट करेंगे, फिर दोस्तों आप यहाँ पर अपना विलेज इस लिस्ट से सिलेक्ट करेंगे, फिर आप सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आज डेट चार जून 2023 तक का स्टेटस आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर कितने फॉर्म को सबमिट किया गया है और कितने फॉर्म सक्सेसफुली ऑथेंटिकेटेड हो चुके हैं और कितना का ऑथेंटिकेशन फेल्ड हो चुका है। और इसके साथ में ही दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि अभी 5 जून तक जो टोटल रजिस्ट्रेशन रिसीव हुए हैं वो इक्यावन हैं, जिसमें से 30 यहाँ पर रिजेक्टेड हैं और 10 यहाँ पर एक्सेप्टेड हैं और 11 अभी पेंडिंग में हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पर ऊपर चार ऑप्शन मिल जाते हैं, जिसमें पहला ऑप्शन है पेमेंट स्टेटस का, आप इस पर क्लिक करेंगे। जिसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर 31 मार्च 2023 तक का स्टेटस आपको मिल जाता है, जिसमें यहाँ पर आप सभी किसानों के नेम लिखे हुए देख सकते हैं। इसी तरीके से आप यहाँ पर आधार ऑथेंटिकेशन स्टेटस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर डिटेल देख सकते हैं कि कितने लोगों का आधार ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल हो चुका है और कितने लोगों का आधार ऑथेंटिकेशन यहाँ पर फेल्ड हो रखा है। इसके अलावा आप यहाँ पर लिस्ट भी देख सकते हैं, जिसमें यहाँ पर किसानों के नेम लिखे हुए आपको मिल जाते हैं। इसके बाद आप यहाँ ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टेटस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो बाद में टोटल रजिस्ट्रेशन रिसीव हुए हैं वो इक्यावन हैं और दस एक्सेप्टेड हैं और ग्यारह अभी पेंडिंग में हैं और तीस को यहाँ पर रिजेक्ट किया गया है। यहाँ पर दोस्तों आप किसानों की लिस्ट भी देख सकते हैं, जिसमें यहाँ पर पाँच जून 2023 तक का स्टेटस दिखाया गया है। यहाँ पर अभी तक इन लोग किसानों के आवेदन रिसीव हुए हैं और इन किसानों के एक्सेप्ट हो चुके हैं और इन किसानों के आवेदन रिजेक्ट हो चुके हैं और इन किसानों के अभी तक आवेदन पेंडिंग में शो कर रहे हैं। तो दोस्तों, इस तरीके से आप भी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के डैशबोर्ड को ओपन करके अपने गांव के सभी किसानों की डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है इस वीडियो को लाइक करें और अपने सभी दोस्तों के साथ इसे शेयर करें। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।